Hey student, welcome once again. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 5 का जो फोर्थ नंबर वाला क्वेश्चन है ना, इसे सॉल्व करना सीखेंगे। ये देखो, अगर आपको इसको सॉल्व करना है ना तो आपको इसको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। अगर आपने क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व कर लिया है तो ये तो आप एकदम बाएं हाथ से ही सॉल्व कर लोगे, यानी कि चुटकी बजा करके ही सॉल्व कर लोगे। क्यों करोगे? क्योंकि मैंने वहाँ पर आपको एकदम डिटेल में समझाया था कि हमारे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की तरफ जब हमारे पॉइंट्स नहीं बढ़ते हैं तब वो कहाँ पर लोकेट होते हैं। जैसे कि इसमें भी वही पूछा गया है कि write the axis on which the given points lie, यानी कि ये जो हमारे पॉइंट्स दिए गए हैं ये कौन से एक्सिस में होंगे, एक्स एक्सिस में होंगे या वाई एक्सिस में होंगे। तो मैं आपको फिर से वो ग्राफ पेपर दिखा देता हूँ जिसमें हमने आपको समझाया था। ये वही ग्राफ पेपर है जहाँ पर मैंने आपको क्लियर कराया था। देखो, अगर देखो, पहला जो एकदम बेसिक बेसिक चीज़ हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपने प्रीवियस वाली वीडियो नहीं देखी, अगर पहली बार आप वीडियो देख रहे हो तो ये चीज़ें आपको पता होना जरूरी है कि जो पहला हमारा पॉइंट लिखा रहता है ना वो एक्स वाला लिखा रहता है और दूसरा पॉइंट जो लिखा रहता है वो वाई वाला लिखा रहता है। अगर हमारे पास एक्स वाला जीरो दिया गया है, इसका मतलब क्या हुआ कि मान ये जो पॉइंट है ना, इसको थोड़ी देर के लिए आप मान लो कि आप कितने कदम आगे बढ़ा रहे हो वो दिया हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स अगर जीरो है तो आप एक्स की तरफ एक भी कदम नहीं बढ़ाए हो, एक्स इधर जाता है और इधर जाता है, इधर प्लस वाला एक्स जाता है, इधर माइनस वाला एक्स जाता है। तो एक्स में हमारा जीरो है, यानी कि आप ना ही प्लस की तरफ बढ़े हो और ना ही माइनस की तरफ बढ़े हो, केवल आप वाई की तरफ क्या बढ़े हो, माइनस टू कदम बढ़े हो, यानी कि ये नीचे हमारा पॉइंट आ जाएगा। तो ये जो हमारा पॉइंट है ये किस में है, ये हमारे वाई वाले एक्सिस में है। ये जो ऐसे लाइन जाती है इसको हम लोग एक्स एक्सिस बोलते हैं, जो सीधी लाइन आती है इसको हम लोग वाई एक्सिस बोलते हैं। तो अगर आपका एक्स जीरो दिया हुआ है और वाई जो है वो कुछ नंबर दिया हुआ है, चाहे प्लस वाला हो चाहे माइनस वाला हो, तो आप साफ साफ बता देना कि जो दिए हुए पॉइंट हैं वो वाई एक्सिस में है। जैसे कि यहाँ पर हमारा जो पहला वाला क्वेश्चन है इसमें आप देखोगे कि एक्स वाला दिया है और वाई वाला नहीं दिया हुआ है। पहला जो होता है एक्स का होता है और दूसरा जो है वाई का होता है। तो अगर एक्स का दिया हुआ है इसको मैं आपको लाइक करके दिखा देता हूँ, यानी देखो इसको हम लोग को शो तो करना नहीं है, बस समझना है। मैं एक आपको समझा ही देता हूँ कि टू और जीरो दिया हुआ है ना, यानी एक्स की तरफ दो कदम बढ़ेगा। देखो यहाँ से एक्स की तरफ ये दो कदम बढ़ा तो यहाँ पर पहुँच गया और वाई की तरफ इसको बढ़ना ही नहीं है। तो बस यही वाला जो पॉइंट होगा हमारा ना, ये टू और जीरो हो जाएगा कि एक्स की तरफ बढ़ा और वाई की तरफ नहीं बढ़ा, तो वाई वाला जीरो और एक्स की तरफ टू हो गया। तो ये हमारा जो पॉइंट आया है ये कौन से एक्सिस में आया है, ये हमारा एक्स एक्सिस में आया है। तो बस यहाँ पर आपको बता देना है कि ये जो पॉइंट होगा ये एक्स एक्सिस में होगा। अच्छे से लिख लेना स्टेटमेंट बना करके, मैं सिंपल आपको बस समझा दे रहा हूँ। सेम उसी तरीके से दूसरा वाला देखोगे तो इसमें एक्स की तरफ नहीं बढ़ रहा, एक्स की तरफ जीरो है और वाई की तरफ माइनस फाइव कदम बढ़ा है। इसका मतलब ये क्या होगा, नीचे में हमारा आएगा। ये देखो इस तरीके से जैसे यहाँ पर नीचे में माइनस फाइव है ना, तो ये हमारा वाई की तरफ माइनस फाइव आ गया। तो यही वाला पॉइंट जो हमारा जीरो और माइनस फाइव कहलाएगा। जैसे तो यहाँ पर अपने को शो वो नहीं करना है, बस मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर आपको नंबर लाइन में या फिर आपका लो जो हमारा कार्टेशियन प्लेन है उसमें मैं आपको रिप्रेजेंट करके दिखा दे रहा हूँ, शो करके दिखा दे रहा हूँ। आपको शो नहीं करना है, डायरेक्ट अपने माइंड में ही समझ, समझ लेना है कि अगर एक्स की तरफ नहीं बढ़ा केवल वाई की तरफ बढ़ रहा है, इसका मतलब ये जो हमारे पॉइंट्स होंगे ये वाई एक्सिस में होंगे। ठीक है, थर्ड वाला देखो, यहाँ पर x की तरफ माइनस चार कदम बढ़ रहा है और y की तरफ कहीं नहीं बढ़ रहा है, कुछ नहीं बढ़ रहा है। इसका मतलब ये जो पॉइंट होगा ये हमारा x एक्सिस में होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखो जीरो है, इससे हम लोग माइनस फोर बढ़ेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे, तो ये हमारा हो जाएगा माइनस फोर एक्स की तरफ और y की तरफ एक भी कदम नहीं बढ़ाया क्योंकि y में हमारा तो जीरो दिया हुआ था। इसका मतलब ये हो जाएगा माइनस फोर और जीरो यहाँ पर। समझ आया मेरी बात? तो ये हमारा कौन से एक्सिस में आ गया, ये हमारा एक्स एक्सिस में आ गया। बस ये समझ जाना कि जिसका भी जीरो दिया हुआ है उस वाले एक्सिस में वो नहीं होगा, दूसरे वाले एक्सिस में होगा। तो यहाँ पर y का हमको जीरो दिया हुआ है, इसका मतलब ये जो होगा वो x एक्सिस में आ जाएगा। और यहाँ पर हमको x का जीरो दिया हुआ है, y में नंबर दिया हुआ है, इसका मतलब ये y एक्सिस में आ जाएगा। कितना सिंपल था, देखा आपने। तो ये सब चीज़ें आपने अगर इंट्रो वाली वीडियो देखी हैं और आपको बेसिक चीज़ें क्लियर हैं coordinate geometry का, तो ये सब कुछ नहीं है, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। आप एकदम एक एक सेकेंड के अंदर तुरंत तुरंत इसको मार करके बता सकते हो कि वो कौन से एक्सिस में है, है ना, कौन से क्वाड्रेंट में है, जो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर थ्री में ही समझाया था। ठीक है, तो मिलते हैं अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, उसको भी मैं आपको एकदम इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझा दूंगा। खुद से एक बार ट्राई जरूर करना बनाने का, नहीं बनेगा तो फिर आप नेक्स्ट वीडियो जरूर देख लेना, उसका लिंक आपको पता ही है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड करा दिया है। Thank you for watching.